हमारे देश की सरकारे ये कहते हैं कि क्रशी अगर लाबकारी हो गई तो नेताओं की राजनी डूब जाएगे नेता ये कहते हैं कि राजनी चलाने के लिए गरीबी रहनी ही चाहिए बुखमरी होनी ही चाहिए वेरोजगारी होनी मैं आपको बिना किसी लाग लपेट के कहता हूँ एक बूतपूर प्रधान मंत्री थे जो अब जीवित नहीं है उनका नाम था चंदरशेकर एक बार मैंने उनसे ये बात की जो आपने मुझसे की कि करशी को लापकारी क्यों नहीं बना सकते क्या मुश्किल है आसान काम है तुर्ण का आसान तो है बनाना भी है आसान है कोई मुश्किल नहीं है कुछ कानून में फेर बदल करने की जरूरत है एक एगरी कल्चरल में आगए सारे किसान तो इनकी गरीबी खतम ये गरीब नहीं रहेंगे तो हमको नहीं पूछेंगे हमारी राजनी इतनी चलेगी हमको माला कौन डालेगा हमारी जैजेकार कौन करेगा हमारी जिंदा बात कौन करेगा ये तो नहीं करेंगे क्योंगे ये तो हमारे जैसे हो जा बस अंतर इतना है कि मैं खुलके कह रहा हूं बाकी पर्दे के तीछे कहते हैं तो कोई सरकार नहीं चाहती कि गरीबी बुक्मरी बेकारी खतम हो क्योंकि उससे उनका आधार ही खतम होता है उनका तो emotional blackmailing है ना गरीबी बुक्मरी बेकारी वो खतम नहीं होने देना चाहते हैं इसलिए वो इसी व्यवस्था को चलाना चाहते हैं अब आपके उपर है कि आप इसको ताकत लगाते खतम कर दें तो व्यवस्था आपके हिसाब से चलेगी ये हमारे लिए है मुख्य बाद समझने बहुत आसान है करशी लापकरी हो सकती है आप सिर्फ इतना कर दो कि जैसे उद्योग पती अपने कोई भी उत्पाद का भाव तै करता है वैसे किसान अपने हर उत्पाद का भाव कुद तै करेगा बस बात खतम होगा उसको जो लगता गेहू बेचेगा उस भाव में उसको जो लगता चावल बेचेगा उस भाव में अगर जूता बनाने वाला मोची अपने जूते का भाव तै कर सकता है तो गेहू पैदा करने वाला किसान क्यों नहीं कर सकता अपने गेहू का भाव तै अपने हिसाब से तै कर लेगा जिसको खरीदना खरीदे नहीं खरीदना ना खरीदे जैसे जूता होता है चपल होता है टूथपेस होता है टूथब्रश होता है इनके भाव सरकार तै करती है क्या वो अपने भाव खुद तै करते हैं किसान इंको भी छोड़ दो, अपने भाव तै कर लेगा, तो उसमें सब चीज हैं जोड़ेगा वो, हैं जी, हाँ, तो आप ये जो क्रेता का किसा है, ये विक्रेता का कर दो, जैसे पूरी एकॉनोमी में विक्रेता भाव फिक्स करता है, ऐसे ही किसान की एकॉनोमी में विक्र प्रेता फिक्स करेगा इतने करना पूरी क्रशी लाग करी हो जाएगी आपकी दिम्यान वे खृतित है तापकी सभी बातनों से में जामा सुनों रिज़ान